नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको हर तरह की टीचर रिक्रूटमेंट की खबर दी जाती है। अगर आप नए हो चैनल पे तो प्लीज़ मेक श्योर नीचे जो रेड का बटन है सब्सक्राइब का वो दबा दें, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुंचे। तो देखिए, army public school से एक नई रिक्रूटमेंट आ चुकी है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। उससे पहले मैं आपको यहाँ से दिखा सकता हूँ उनका ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ से आप यहाँ से देख लो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ से आपको खुद से अप्लाई कर लेना है। देख लो A P S D H G dot C O M, यहाँ से आप सारी चीज़ों को देख सकते हो, खुद से वेरीफाई कर सकते हो रिक्रूटमेंट आई हुई है या ये एक फेक इन्फॉर्मेशन है। मैं ऐसा ही चाहता हूँ ताकि आप खुद से वेरीफाई कर पाओ और समझ पाओ कि रिक्रूटमेंट आई हुई है या नहीं। उससे पहले मैं बता दूं, इनका एप्लीकेशन फॉर्म और जो एडवर्टीजमेंट का डिटेल्स पीडीएफ है वो हमारे Telegram channel पे अपलोड, अपलोड मैं कर दूंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारे Telegram channel का और नीचे कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लें हमारे Telegram channel को। और अगर आप लिंक से नहीं ज्वाइन कर पाते हो तो कुछ नहीं करना है, आपको बस सर्च कर लेना है टेलीग्राम पे जाके मिथुन 2000 स्टूडेंट वहाँ पे ज्वाइन कर चुके हैं, मोर देन 970 प्लस वो ज्वाइन हो चुके हैं, लगभग 2000 बच्चे जुड़ चुके हैं। तो आप भी जुड़ जाइए, कोई भी अपडेट से आप जो है आपका मिस ना हो, इसके लिए Telegram channel को ज्वाइन करना जरूरी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रही उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ मैं यहाँ, और बिल्कुल बेहतरीन ढंग से इन्होंने वेबसाइट को अरेंज किया है। अब आपको देखो कहाँ पे आना है जहाँ से रिक्रूटमेंट मिलेगी। तो देखिए एडवर्टीजमेंट और करंट न्यूज के नीचे यहाँ से आप देख सकते हो एडहॉक वैकेंसी, और व्यू डिटेल्स पे आप क्लिक करोगे तो पूरी इन्फॉर्मेशन ले पाओगे। तो मैंने व्यू ऑल पे क्लिक कर दिया है और अब देखो ये एक नई विंडो मेरे सामने खुलेगी। बिल्कुल ये देख लो पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है और ये देखो पीडीएफ खुल चुकी है। थोड़ी सी वेट करना आप, नेटवर्क, हाँ ये देखो वेब ये खुल चुकी है। अब देखिए वन बाय वन हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। देखो यहाँ पीआरटी के लिए 7 पोस्ट है, एक सेकेंड, चलो भाई, हाँ यहाँ से देख सकते हो पीआरटी के लिए 7 पोस्ट हैं, काउंसलर के लिए 1 और स्पेशल एजुकेटर के लिए 1 रिक्रूटमेंट है। अब मैं एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, आपको बस कमेंट सेक्शन में इतना बताना है कि आप जो है एक बुक आई थी the immortal of Meluha, जी हाँ इमॉर्टल ऑफ मेलुहा किसने लिखी है कमेंट करके आप लोग जरूर बताएं। आपको बस इतना बताना है इमॉर्टल ऑफ मेलुहा किसने लिखा है, राइटर का नाम आप लोग कमेंट में जरूर से जरूर बताएं। अब देख लो सैलरी की बात मैं कर देता हूं, आपको जो कंसोलिडेटेड पे है वो 18,550 से 30,000 रुपए के हिसाब से मिलेगा और ये चेंज भी हो सकता है। आगे देख लो आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी होनी चाहिए और कंप्यूटर आपका काम होना ज़रूरी है। और आगे यहाँ से आप देख सकते हो, ये देखो 30 अप्रैल तक आपको जो है फॉर्म पहुंचा देना है, कितना, सौ रुपये का डीडी के साथ। तो ये बातें हैं और इंटरव्यू के बाद ही आपका जो है सिलेक्शन किया जाएगा। और इंटरव्यू का जो डेट है वो कैसे बताया जाएगा, आपको ईमेल या फिर फ़ोन के माध्यम से बता दिया जाएगा। तो जो भी फ़ोन नंबर आप देना वो ज़रूर ऑन रहना चाहिए या ईमेल आपका ऑन होना चाहिए। तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी टेलीग्राम।